ओम नमहा सिद्धे भ्याहा कायोत सरगायतांगो जयती जिनपतिर नाभिसुनुर महात्मा मध्यान्य यस्चिवास्वान परिपरिगतो राजिते स्मोग्र मूर्तिही चक्रम कर्में धनाना मति बहुदहतो दूर मवदास्चिवातो सुर्यत सध्ध्यान बंधी रिव रुचिर तरहा परोदगतो विश्पुदिंगा मध्यात्मा मैं आज एक विशेश महत्व पूर्ण गरंथ कर पर प्रकाहण डारूंगी उस ग्रंथ का अध्यन आपको कराऊंगी संखेप में सार रूप में भव्यात्माओ ये ग्रंथ है इतनी महिमा को लिए है इतना महत्व पूर्ण है इस ग्रंथ का ही ये प्रसाद कि मैं आपको आज ज्यानमती के रूप में दिख रही हूँ इस ग्रंथ का मैं इतिहास आपको सनाओं और इसका नाम है पद्मनंदी पंच में सतिका हजारों बर्स गूरवा एक पद्मनंदी नाम से आचारी भूए है जिनोंने इस ग्रंथ के रितना की है इसमें पचीस अध्याय उन्होंने विभक्त किये है इसलिए इसका नाम है पद्मनंदी पंच में सतिका ये ग्रंथ है इसमें क्या भरा हुआ है अमूल ले ग्रंथ है करोणों करोणों रुपे स्योधिक मूल ले मार ग्रंथ अमूल ले इस ग्रंथ की विशेष्टा मैं आपको बताऊं मेरी मा जिनका नाम मोहनी देवी उनके विवाह में महमूदाबाद के स्रेष्ठी लाला सुखपाजदाजी जो एक अच्छे प्रतिष्टित विद्वान रहे हैं और जो सभा में सास्त्र पढ़ा करते थे सामान व्यापारी भी थे ऐसे स्रेष्ठी सुखपाजदाश्ट जो अपनी कन्या का विवाह कर रहे थे अपनी कन्या मोहनी उसके विवाह में उन्होंने वो ग्रंथ अपनी कन्या को अपनी पुत्री को दहेज में दिया था ये पदुनंदी पंजबे सुथ का ग्रंथ दहेज में दिया था छोटे राल जी जो की टिकेद नगर के निवासी नौबत राय के सुपुत्र धन्यकुमार जी उनके सुपुत्र छोटे राल जी उनके छोटे राल के साथ जिस कन्या का विवाह हुआ मोहनी कन्या विवाह थो करके दहेज में इस ग्रंथ को प्रात करके टिकेट नगर आ गई भब्यात्माओ इस ग्रंथ को उस मोहनी कन्या ने जैसा कि मुझे बताया कि उन्हों ने घर में भी इसका स्वाधाय किया था और कुमारी रवस्था में इसका स्वाधाय करके नियम किया था कि विवाहित होने के बाद मैं परतेक अश्मी चतु तसी को और पर्व के जिनों में तीर सों पर या तीर स्यात्रा में ब्रमचरिक का पालन करूंगी बच्पन में जिनोंने नियम ले लिया था कौमार रवस्था में ग्रहसा स्रण में आकर उन्होंने इसका पालन किया इस ग्रंथ को दहेज में प्रात करके उनका नियम रहा है कि मैं इस ग्रंथ का स्वाधाय किये बगेर पानी नहीं पिऊंगी प्रती दिन सौधाय करती थी मंदिर जाकर आकर दर्शन करके आकर सौधाय करती थी उन्होंने कर्ण्यारत्न को जनुजिया जिसका नाम रखा मैंना जो कि मैं और बच्पन में छोटी उमर में ही जब मैं पढ़ने लग गई और अच्छी तरह से सुध उचारन कर रही थी साथ आर बर्श की उमर में तो मुझे से वो कहती कि बेटी मैं सुध कप्ड़े पहन कर रसोई बना रही हूं तू ग्रंथ लेकर के बैठ जा और ऐसे ऐसे मंगलाचरन बोलो नौबार नमोकार्मत जपो मंगलाचरन पढ़ो ओंकारम मिद्सेक तब नित्यम ध्यान की योगिना आदिक मंगलाचरन पढ़ो मंगलाचरन पढ़कर के इस ग्रंथ को मुझे सुनाओ आज भी मुझे इस मुर्थी है कि मैं मा को इस 15-15 सथका के पहले इस लोग सुनाती संसुरत के इस लोग पुना उसका अर्थ पढ़के सुनाती और मुझे बहुत अच्छा लगता बहुत प्रिये लगता तो मा तो एक इस लोग दो इस लोग पढ़के संतुष्ट हो जाती कहती बेटी बस बंद कर दो तो मेरी मा को मैंने कई बार इस लोग को सुनाया और साथ ही मैंने 57 बार इस लोग का पूरा अध्यन किया ठीक से पढ़ती रहती थी 67 बरस की उमर से ले करके और 18 बरस की उमर में घर छोड़ने तक मैंने बराबर इसका अध्यन चालू रखा कभी थोड़ा कभी भूत पढ़ते ही रहती थी इस बीज में अनेकों और भी पुस्त के पढ़ी इसकी सहयोगी जैसे दर्शन कथा सील कथा जम्मू सामी चरित, पर्दमन चरित, धन्यकुमार चरित आदि भी पढ़े बभ्यात्मा इस ग्रंद के पढ़ने में इसमें धर्म का उपदेश तो है पहला अध्याई ही धर्मो पदेश अमरत नाम का है तो इसमें धर्म का उपदेश रुपी अमरत भरा ही है साथ इसमें स्रावक धर्म, मुनी धर्म रतनत्रे धर्म दसरक्षन धर्म और उसके साथ-साथ अध्यात्में एकत्य सब्तति अनित्पंजासत जिसमें अनित भावना का वह कर शुंदर मिवेचन एकत्य सब्तति जिसमें आत्मा एक है अकेला है तरीकावणन और परमार्तिवी सत्यादिक में आत्मा चित्ते चत्रू भगवान आत्मा सद्वोस्त अंद्रोदे आत्मा ऐसे अनेक अधिकार ऐसे ऐसे हैं और भक्ति के भी अधिकार है भक्ति के अधिकार भगवान इसब देओं की इस्तुति है पगवान सांतिनात की स्थुति है सिध्धों की स्थुति है आदि तो इतना महत पूर्णे ग्रंथ है मैं तो सब को प्रेणा देऊंगी कि आवस्चे आप लोग इस पदुनंधी पंजबी सत्का का स्वाध्या अपने जियोन में आवस्चे करें इसका मतलब यही नहीं कि आप दिक्षा ही ले लेंगे कब से कब दिक्षा की भावना करें आप सद ग्रहस बनेंगे महिलाएं जो इसका स्वाध्या करेंगी सद ग्रहनी बनेंगी नारी रत्न बनेंगी कन्याएं स्वाध्या करेंगी कन्या रत्न बनेंगी इस गुरंद का स्वाध्या, इस गुरंद का चिंतन, मनन, पठन, पाठन मेरे जीवन का तो बर्दान है, मेरे जीवन में बर्दान बना है मेरी मा के जीवन में बर्दान बना है ग्रेसा उस्था में मोहिनी माता ने अपने तेरा संतान को जनुदिया और उन्हों सबको बचपन से ही अपने इस्तन पान के साथ दूद पिलाते पिलाते उन्होंने धर्म पी अमरत पिलाया और उसके साथ ग्रहत धन का कुसर संचालन करते हुए सफल संचालन करते हुए ग्रहत धन का पालन करते हुए सद ग्रहनी के रूप में उन्होंने अपनी संतान को संस्कारित किया ग्रहस्ता वस्ता के मेरे पिता छोटे लाग हमेशा उन्होंने भी स्वाध्याय किया बिना देव दसन के भोजन नहीं किया जब तक शक्ती रही है असो सवस्ता में भले ही छोड़ा हो तो भब्यात्मा जंद्रामतियारिका ने एक छोटा सा नाटक बनाया है दहेज दो तो ऐसा दो आज दहेज अफसाब बन रहा है इसलिए मैं अनेग स्रावकों को प्रेना दिया करती हूँ कि आप पुत्र पुत्रों के विवाह में कोई नो कोई गरंत अवस्य छपाओ कोई नो कोई पुस्तके धार्यों पुस्तके छपाओ उनको बाटो वित्रित करो कम से कम सोब पुस्तके ही ले जाओ और सोब पुस्तके हैं चाहे जमुदीक पूजानजली है चाहे भगवान रिशव देओ आधी ब्रमा समय कर्णिया को दहेज में एक ग्रंथ अवस्थ देव और देव तो एक पद्वनदी पजुषत का अस्वा जयन भारतियादी कोई भी ग्रंथ अवस्थ देव उसे अच्छे संसकार बनेंगे तो भव्यात्मा सचुच में जहां मंग्राचरण में भगवान रिशब देव को आप अजबत आएट गहिता जिनःथ नाविन सोमनुर महात्मा नावि सुनुह लिए नाविराजा की पुत्र भगवान इसेडियो महात्मा महापुरुष जो आप्षा हैं जिनःथ टीर संकर भगवान सभी जिन्नके पती जैएति जैसीर हो में कैसे वो तो किसा बस्ता में उन्हें नमस्कार किया है, बहुत ही सुन्दर, ध्याना वर्स्ताम उन्हें नमस्कार किया है, कायो सर्गाय तांगो, कायो सर्ग से दोनों हाथ डटका करके, दोनों पेरों को चार अलग से रख करके, जो खड़े हुए, कायो सर्ग मुद्रा में खड़े भगवान शब्दियो ध्यान में डीन है उस समय का द्रस बहुत ही सुन्दर खीचा है आचारी स्री पजुनंदी ने कायो सर्गाय तांगों कायो सर्ग से जो खड़े हैं मध्यान ने यसी भास्वान उपरी परिगतो राज तेश मोग्र मूर्ति ही मध्यान कार्मे जिनके उपर सूर्य ठीव उपर आजाता है मस्तक के उपर सूर्य मध्यान कार्मे तो मध्यान यसी भास्वान उपर परिगतो राज तेश मोग्र मूर्ति ही उग्रमूर्ती सूर्य कैसा सोखायमान होता है कि जैसे कि बानो चक्रम करमे इंधना नाम अति बहु दहतो दूर मौदा शिवात शुर्यत सद्धान बंधे लिवर रुचिर तरा अप्रोध गतो विश्कुलिंगा ऐसा लगता है कि भगवान को सूर्य कैसा लगता है भगवान जब ध्यान में खडे हैं मध्यान में ओ सूर्य को इसा लगता है कि कर्ण रुपी इंधन को प्लिंगे निकल रहे हैं चिनगारियान कि दोरा उसमें से उस्षल करके एक फुलिंगा एक तिरंगा एक जो है चिनगारी उशल करके उपर बीच में आ गई ऐसा लगता है कि भगवान ध्यान रुप्य अगनी के दोरा जो कर रुपी इंधन को जड़ा रहे हैं तो जो चिनगारिया निकल रही है उसमें से ही ये सूर एक चिनगारी है ऐसी करपना कर रहे हैं आचारी स्रीप दुरंदी भगवान की सुति करते हैं कि भगवान ध्यान में दीन है भगवान रिशब्दयों ध्यान में खड़े हैं निर्जन बन में कहां प्रियाग में उध्यान में भगवान ने बटवरक्ष के नीचे दिख्षा ली थी छे महने का योग लेकर भगवान ध्यान में खड़े हो गए, तो ध्यान में खड़े भगवान, कुछ समय ऐसी सुन्दर कर्पना की है, कि ध्यान रुपी अगनी से कर्ण रुपी इंधन को जलाते हुए भगवान, भगवान ने, तीर संगरिशव देव ने, छे महने बाद आह हुआ हरसनापुर में, अनंतर भगवान ने, अनेकों बार प्रियाग में, और भी अनेकों निर्जन इस्थान में ध्यान किया है, एक हजार बर्स बात पुनाहा, वहीं जाकर ध्यान किया, उसी प्रक्ष के नीचे और क्योर ध्यान प्राप्त किया, तो कल्पना है कभी की, क आइसा लगता है वे सूर्य, मध्यान में जो मस्तक पर सूर्य आया, तो लगता है वे इक स्पिलिंगा ही है, इस प्रकार, ऐसे धान लीन भगवान सब्धेव जैसीर हुमें, उन्हें हमारा एक वार नहीं, अनंध वार, अनंद अनंध वार, नमकार है, नमस्तु है, भग्यात तो इतिहास महापुरान आदी प्रम्हा दिपुस्त के पढ़कर के आप भगवान इसवद्यों के चरित्रकों भी समझेंगे तो ये पढ़न अंदी पंजविसत का इसका मंगला तरण मैंने आपको सुनाया है मैं तो सबसे कहूंगी सबको प्रेणा दूँगी कि आप लोग आज से हिन्यम कर लें और पढ़न अंदी पंजविसत का अपने मंदि से नाएं कहीं से मंगा लें करन्थालेंव से और प्रात करके उसका साध्या प्रारम करें और उसके आनंद का अनभो करें उसमें जो आनंद भरा हुआ है जो अमरत भरा हुआ है परमानंद रुपी अमरत जो भरा हुआ है उसका अनभो करते वे अपने मानो जीवल को सार्थक करें पवित्र करें, सुखी बनाएं, और परलोग को भी सुखी बनाएं, अपनी आत्मा को परमात्मा बनाने के पुरसार्थ में सफल हो, यही प्रेणना और मंगल